गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, अभी तक हमने स्वाध्याय चार पॉइंट पाँच तक देख चुके थे, हो गया था। अब हम आते हैं बच्चों स्वाध्याय चार पॉइंट सिक्स पे। तो सभी बच्चे बुक निकाल लीजिए, चैप्टर नंबर आपका फोर है और उसमें स्वाध्याय चार पॉइंट छः में निकाल लीजिए और पेज नंबर आपका है वन फिफ्टी सिक्स। तो सभी बच्चे क्वेश्चन नंबर उसमें वन देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन में क्या लिखा है, एक पाठशाला की दो कक्षाओं के विद्यार्थियों का प्राप्तांक को निम्न जानकारी निम्न रूप से दी गई है। ठीक है, इस सूचना पर से विद्यार्थियों के प्राप्तांक का मिश्र प्रमाप विचलन ज्ञात कीजिए। तो बच्चों आपको इसमें मिश्र प्रमाप विचलन ज्ञात करना है। उसके लिए हमें देखिए क्या क्या दिया हुआ है, विद्यार्थियों की संख्या दी हुई है कक्षा ए और कक्षा बी की, और औसत प्रमाप विचलन, औसत प्रमाप प्राप्तांक दिया हुआ है कक्षा ए का और कक्षा बी का। ऐसे ही प्रमाप विचलन भी हमें दिया है कक्षा ए का और कक्षा बी का। तो आइए अब हम इसको सॉल्व करते हैं बच्चों। तो देखिए ये रहा आपका क्वेश्चन, विद्यार्थियों की संख्या है, औसत प्राप्तांक है और प्रमाप विचलन है कक्षा ए और कक्षा बी दोनों का दिया हुआ है। तो देखिए बच्चों, मिश्र प्रमाप विचलन ज्ञात करने का आपका सूत्र है, देखिए ये रहा मिश्र प्रमाप विचलन ज्ञात करने का सूत्र है S C is equal to N one bracket में S one square plus D one का square plus N two S two का square plus D D two का square upon N one plus N two, ये पूरे का अंडर रूट। ये आपका फॉर्मूला है बच्चों। तो ये आपका फॉर्मूला है। तो फॉर्मूला में सबसे पहले हमको एन वन फाइंड आउट करना है, एस वन फाइंड आउट करना है और डी वन फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो देखिए बच्चों ये आपका संख्या दी हुई है, तो ये आपका एन वन हो गया, विद्यार्थियों की संख्या दी हुई है कक्षा ए की, तो ये आपका एन वन हो गया। देखिए कक्षा ए का एन वन हो गया पचास, औसत औसत प्राप्तांक हो गया साठ, यानी औसत प्राप्तांक मतलब एक्स बार आपका साठ हो गया, एक्स बार वन, और प्रमाप विचलन आपका एस वन हो गया दस। ठीक है बच्चों, ऐसे ही कक्षा बी का भी हम निकाल लेंगे। कक्षा बी का हो गया देखिए एन टू साठ हो गया, ये रहा दिया हुआ है, और औसत औसत प्राप्तांक आपका हो गया एक्स टू, ये आपका अड़तालीस हो गया, और प्राप्तांक विचलन प्रमाप विचलन आपका हो गया एस टू। ठीक है बच्चों, बारह दिया हुआ है। ठीक है, तो देखिए बच्चों अब हमारे पास एन वन भी दिया हुआ है, एस वन भी दिया हुआ है, हमें डी वन फाइंड आउट करना है। तो डी फाइंड आउट करने के लिए हम सबसे पहले डी फाइंड आउट करने का आपका सूत्र है X X bar one minus X bar C. तो हमें सबसे पहले X bar C find out करना पड़ेगा बच्चों। तो एक्स बार सी हम कैसे फाइंड आउट करते थे, X bar C find out करने का फॉर्मूला है N one X bar one plus N two X bar two भाग गया N one plus N two. ठीक है, तो देखिए एन वन आपका दिया हुआ है पचास, और एक्स एक्स वन आपका दिया हुआ है साठ बच्चों, मल्टीप्लाई साठ हो गया, प्लस एन टू भी आपका दिया है साठ और एक्स बार टू आपका है अड़तालीस। तो हम इसमें वैल्यू पुट ऑन कर देंगे साठ इंटू अड़तालीस। ठीक है बच्चों, एन वन की वैल्यू है पचास और साठ एन टू की है, तो हम यहाँ लिख देंगे पचास और साठ। ये दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ गया बच्चों तीन हज़ार प्लस ये दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका आ गया अट्ठाईस सौ अस्सी। ये दोनों को प्लस कर देंगे तो आपका आ गया बच्चों एक सौ दस। ठीक है, अब तीन हज़ार प्लस अट्ठाईस सौ अस्सी को हम प्लस करेंगे बच्चों तो आपका आ गया पाँच हज़ार आठ सौ अस्सी और नीचे एक सौ दस का एज it is रहेगा। ठीक है, अब ये दोनों को वन ज़ीरो से वन ज़ीरो कट गया, अब ये दोनों को हम डिवाइड कर देंगे तो आपका आंसर आ गया बच्चों fifty three point forty five. ये हो गया आपका एक्स बार सी। ठीक है बच्चों, अब एक्स बार सी हमने फाइंड आउट कर लिया, उस पर से हम डी वन और डी टू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो एक्स बार वन की वैल्यू आपकी दी हुई है साहिट, तो हम यहाँ पे साहिट लिख देंगे, माइनस एक्स बार सी आपका आया fifty three point forty five, ये दोनों को माइनस कर देंगे बच्चों तो हमारा आ गया सिक्स पॉइंट फिफ्टी फाइव। ठीक है बच्चों, ऐसे ही हम एक्स बार टू भी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो x bar two sorry D two भी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो एक्स बार टू की वैल्यू हमें दी हुई है फोर्टी एट, तो हम इसमें फोर्टी एट लिख देंगे, माइनस एक्स बार सी की वैल्यू हमें दी हुई है fifty three point forty five. ठीक है बच्चों, अब ये दोनों को हम माइनस कर देंगे तो आपका माइनस में आ जाएगा फाइव पॉइंट फोर्टी फाइव आ गया। ये आपकी हो गई डी टू की वैल्यू। ठीक है बच्चों, अब हम इस पर से प्रमाप विचलन फाइंड आउट कर सकते हैं, प्रमा मिश्र प्रमाप विचलन। तो देखिए मिश्र प्रमाप विचलन का आपका फॉर्मूला दिया हुआ है, इसमें हम वैल्यू पुट ऑन करेंगे बच्चों। तो देखिए एन वन की वैल्यू आपकी दी हुई थी पचास, एस वन की वैल्यू आपकी थी बच्चों दस का स्क्वायर दिया हुआ है, प्लस डी टू की सॉरी डी वन की वैल्यू आपकी आई छः पॉइंट पचपन, इसका भी स्क्वायर है, प्लस एन टू की वैल्यू आपकी थी साठ। ठीक है बच्चों, एस टू की वैल्यू आपकी थी बारह, प्लस डी टू की आपकी वैल्यू आई माइनस पाँच पॉइंट पिस्तालीस का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, अब इंटू भाग्य में आ गया आपका एन वन की वैल्यू है पचास, एन टू की वैल्यू है साठ। ठीक है बच्चों, अब हम इसको सॉल्व करेंगे, वैल्यू हमने पुट ऑन कर दिया, अब हम इसको सॉल्व करेंगे। तो देखिए बच्चों पचास का पचास रहेगा, इसका वर्ग निकाला तो सौ आ गया, प्लस छः पॉइंट पचपन का वर्ग निकाला तो हमारा आ गया बच्चों फोर्टी टू पॉइंट नब्बे ठीक है, प्लस साहिठ का साहिठ रहेगा, बारह का वर्ग निकाला हमने, सॉरी बारह का वर्ग निकाला तो एक सौ चौवालीस आ गया, और माइनस पाँच पॉइंट पिस्तालीस का हमने वर्ग निकाला बच्चों तो उसका आ गया उनतीस पॉइंट सत्तर। ठीक है बच्चों, और ये दोनों को प्लस कर दिया तो एक सौ दस। ठीक है बच्चों, अब देखिए आगे क्या होगा बच्चों, आगे हम पचास का पचास लिखेंगे, ये दोनों को प्लस कर देंगे तो इसका आ गया वन फोर्टी टू पॉइंट नौ प्लस साहिठ का साहिठ लिखेंगे, ये दोनों को प्लस कर देंगे तो इसका प्लस करने पे हमारा आया बच्चों एक सौ तिहत्तर पॉइंट सात और नीचे एक सौ दस। ठीक है बच्चों, आ, ऐसे ही हम इसको ये दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। अब देखिए मल्टीप्लाई का चिन्ह दिया हुआ ये दोनों में, तो ये दोनों को हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आया सात हज़ार एक सौ पिस्तालीस प्लस साहिठ और इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे बच्चों तो हमारा आया दस हज़ार चार सौ बाईस। ठीक है बच्चों, और यहाँ पे एक सौ दस का एक सौ दस रहेगा। ठीक है बच्चों, अभी हम ये दोनों को प्लस कर देंगे, ऊपर ऊपर का प्लस कर देंगे तो प्लस करने पे आया बच्चों सत्रह हज़ार सत्रह हज़ार पाँच सौ सड़सठ और नीचे एक सौ दस का एक सौ दस। ठीक है बच्चों, अब ये दोनों को हम डिवाइड कर देंगे तो डिवाइड करने पे आया one fifty nine point seven. अब इसको अंडर रूट से बाहर निकाला बच्चों तो हमारा आ गया बारह पॉइंट छप्पन चौंसठ। तो ये हो गया बराबर बच्चों हमारा एस सी। इसीलिए प्रमाप विचलन इज इक्वल टू बारह पॉइंट सिक्सटी फोर। ठीक है बच्चों, ये हमारा हो गया मिक्स प्रमाप विचलन। ठीक है बच्चों, अब देखिए बच्चों स्वाध्याय चार पॉइंट छः में क्वेश्चन नंबर टू भी इसी तरह दिया है। देखिए लिखा है एक फैक्ट्री के दो उत्पादन विभागों की दो सूचना से दोनों विभागों के लिए हुए उत्पादन समय का मिक्स प्रमाप विचलन ज्ञात कीजिए। इसमें भी आपको मिक्स प्रमाप विचलन दिया है बच्चों, तो देखिए ज्ञात करना है आपको। इसमें क्या क्या दिया है, कारीगरों की संख्या मतलब एन एन दिया हुआ है, प्रति इकाई औसत उत्पादन समय मिनट में दिया हुआ है, ये भी आपको एक्स बार दिया हुआ है बच्चों, और विचल विचरण विचरण मतलब आपको दिया हुआ है एस वन। तो इसी तरह से हम ये भी फाइंड आउट कर सकते हैं, जैसे आपने ये किया, जैसे देखिए यहाँ पे भी दिया है विभाग ए और विभाग दो, तो N one X bar one और एस वन, यहाँ पे भी N two X bar two और एक्स टू करके हम मिक्स प्रमाप विचलन फाइंड आउट कर सकते हैं बच्चों, ठीक है।